सर क्या मैं चैप्टर chhor ke ja sakta हूँ? क्या मैं बिना कुछ चैप्टर पढ़े चला जाऊँ पेपर देने? मतलब मान लो मैं दो चैप्टर chhor ke चला जाऊँ एफएम में, भैया आठ ही चैप्टर है, आठ में से अगर आप दो छोड़कर चले जाओगे कैसे चलेगा? मैं इस थॉट के कंप्लीटली अगेंस्ट हूँ कि आप कोई चैप्टर पूरी तरह छोड़कर जाएँ। देखो मुझे पता है अगर आपके पास समय की कमी है, पहले आप थोड़ा धीरे पढ़ रहे थे, इस वक्त आपको अक्कल आई है, इस वक्त आप हंड्रेड परसेंट फोकस्ड हुए हैं, आप इस वक्त तेज़ी से पढ़ना चाहते हैं, तो मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ हैं, आप अच्छे से पढ़ें, लेकिन मैं किसी भी चैप्टर को chhor ke जाने के पक्ष में बिल्कुल नहीं हूँ। मेरी एडवाइस है उस चैप्टर में से कुछ पार्ट ज़रूर पढ़ लें। कुछ पार्ट का मतलब क्या है, जैसे अगर आप, मैं अपने सब्जेक्ट्स की बात करूं, कॉस्टिंग, एफएम की, इको की, ईआईएस की, तो इन सब्जेक्ट्स के लिए मैंने आप लोगों को प्रैक्टिस शीट्स दी हुई हैं। आप प्लीज़ उस पर्टिकुलर चैप्टर की प्रैक्टिस शीट ज़रूर करके चले जाएं। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिस शीट में पास्ट कुछ ईयर्स के क्वेश्चंस, पास्ट कुछ ईयर्स की आरटीपी, एमटीपी के क्वेश्चंस हैं। उन क्वेश्चंस को देख लेने से क्या होता है, हमें ये फील हो जाता है कि इंस्टीट्यूट अभी रिसेंटली उन चैप्टर्स में से क्या एक्सपेक्ट कर रहा है। हमें ये पता लग जाता है कि इंस्टीट्यूट उन चैप्टर्स में से करेंटली क्या एक्सपेक्ट कर रहा है। अगर इंस्टीट्यूट उन चैप्टर्स में से करेंटली क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, हम उसे पढ़कर चले जाएंगे तो देर आर हाई चांसेस कि जो क्वेश्चन एग्जाम में आएगा हम उसे सॉल्व कर पा रहे होंगे। देर आर हाई चांसेस। तो देखो मेरे दोस्तों, पूरी तरह चैप्टर छोड़ कर जाना बेवकूफ़ी है, लेकिन उस चैप्टर को अगर आप नहीं कर पा रहे तो उसमें से कुछ पार्ट ज़रूर कर लो। कुछ पार्ट, और कुछ पार्ट का मतलब क्या है, जो लेटेस्ट पब्लिकेशंस के क्वेश्चंस हैं आईसीआई के, चाहे वो आरटीपी के हों, चाहे मॉक टेस्ट पेपर्स के हों, चाहे पास्ट ईयर क्वेश्चंस के हों, आपको वो कहाँ से मिलेंगे? कॉस्टिंग, एफएम, इको, ईआईएस के लिए मैंने प्रैक्टिस शीट्स इशू करी हुई हैं, उन प्रैक्टिस शीट से आपको वो क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से पढ़ो, बहुत बहुत नाम रोशन करो हम सबका। एक बात याद रखना, समय अभी ओवर नहीं हुआ है, मैच तब तक ख़त्म नहीं होता जब तक लास्ट बॉल ना डल जाए। इसी तरीके से होप ख़त्म नहीं होनी चाहिए जब तक अपना आखिरी पेपर लिख कर बाहर ना हो एग्जाम हॉल से। हमेशा याद रखना, अगर किसी एक आधे सब्जेक्ट में थोड़ी वीकनेस भी है तो बाकी सब्जेक्टों में बहुत अच्छा पढ़ो, उसे कवर कर देंगे हम। उस किसी और सब्जेक्ट में ज़्यादा मार्क्स लाके एक सब्जेक्ट में जिसकी कम नॉलेज है या जिसमें बहुत ज़्यादा डर है, मैं ये नहीं कह रहा जिसमें ज़्यादा डर है उसे पढ़ना नहीं, उसे भी पढ़ना है, लेकिन उसे थोड़ा कम पढ़कर उसमें फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी लाकर बाकी सब्जेक्ट में साठ पैंसठ ला के कवर अप कर देंगे, एवरेज कर लेंगे। पढ़ाई करते रहना है, हार नहीं माननी, किसी एक सब्जेक्ट से हार कर बैठ नहीं जाना, ठीक है ना। जिसमें डर है उसे पहले, उसको पहले पकड़ो, उसे अच्छे से लड़ो, खूब अच्छे से एग्जाम दो, उसके लिए खूब सारी तैयारी करके जाओ उस एग्जाम के लिए, लेकिन अपने बाकी सब्जेक्टों को ओवर स्ट्रॉन्ग करके जाओ ताकि कवरेज दे सके मार्क्स की। All right, all the very best, बहुत बहुत सारा प्यार आप सबको।